इस वीडियो में हम Petals class 5 workbook Day 44 की वर्कशीट का सॉल्यूशन देखेंगे। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, you have read the lesson, now complete the given sentences. अब यहाँ पर जो आपका लेसन है इन the zoo, इस लेसन की कुछ इनकम्प्लीट सेंटेंस दे रखे हैं, उन्हें पूरा करना है। सबसे पहले बात करते हैं Neha, oh yes I want to see a giraffe, हमने पूरे कर दिए हैं। First, where is the giraffe, मैं सबसे पहले जिराफ को देखना चाहती हूँ, कहाँ है जिराफ, ये कहती है Neha. Arun, see the giraffe is near the fence, देखो जिराफ फेंस यानी बाड़ के पास है। It has a long neck, इसकी तो एक लंबी गर्दन होती है। फिर बात करते हैं Neha, brother look at the monkeys, भाई बंदरों को देखो। Arun, yes the monkeys are swinging up and down the trees, हाँ बंदर पेड़ों पर ऊपर नीचे झूल रहे हैं। Neha, oh my god look at the tiger, हे मेरे भगवान चीते को देखो, बाघ को देखो। Arun, it's on the rack rock, it's on the rock, हाँ वह चट्टान पर है। अब बात करते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन की। राइट कैन और can not to complete each sentence. यहाँ पर आपको प्रत्येक सेंटेंस को पूरा करने के लिए क्या वह कर सकता है, क्या वह नहीं कर सकता है, ये लिखना है। बर्ड्स कैन फ्लाई, पक्षी उड़ सकते हैं। फिश कैन नॉट सिंग, मछली गा नहीं सकती। एलिफेंट्स कैन नॉट जंप, हाथी कूद नहीं सकते। डॉग्स कैन बार्क, कुत्ते भौंक सकते हैं। टर्टल्स कैन स्विम, और कछुए तैर सकते हैं। अब देखते हैं हम अपने तीसरे क्वेश्चन को, थर्ड क्वेश्चन को। यहाँ पर क्या करना है, solve these riddles and write the names of the animals. आपको ये रिडल्स जो दे रखी हैं, ये पहेलियाँ जो दे रखी हैं, इनको सोल्व करना है और अपने आंसर को लिखना है। I have strips on my body, I am the national animal of India. मेरे शरीर पर चकत्ते होते हैं और मैं भारत का राष्ट्रीय पशु हूँ। कौन है ये? टाइगर होते हैं। I have a very long neck, मेरी बहुत लंबी गर्दन होती है। I can reach the top of the trees, मैं पेड़ों की चोटी पर पहुँच सकता हूँ। ये कौन होते हैं? Giraffe. I have a hump on my back, I am the ship of the desert, मेरी कमर पर एक कुबड़ होता है और मैं रेगिस्तान का जहाज हूँ। तो ये कौन होता है? Camel. I am a very faithful animal, मैं एक बहुत ही वफादार जानवर हूँ। I guard your houses and farms, मैं आपके फार्म्स यानी खेतों की और घरों की रखवाली करता हूँ। ये कौन है? डॉग है। तो इस तरह से हमने Day 44 की वर्कशीट का सॉल्यूशन इस वीडियो में देखा है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।